Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 1 October से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। यह हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएंगे और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। ऊपर उठना है तो गिरने का भय मिटाना होगा। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the new Prime Minister of Saudi Arabia? Saudi अरब के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं मोहम्मद बिन सलमान बन गए हैं। बी इसका करेक्ट आंसर है। अरब जगत के सबसे बड़े नेता सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान अब मुल्क के नए प्रधानमंत्री कहलाएंगे और सऊदी अरब के राजा सलमान बिन अब्दुल अजीज ने अपने बेटे और उत्तराधिकारी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को किंगडम का नया प्रधानमंत्री और अपने दूसरे बेटे प्रिंस खालिद को रक्षा मंत्री घोषित किया है। और इस फेरबदल में सऊदी किंग के एक और बेटे प्रिंस अब्दुल अजीज बिन सलमान भी शामिल है, जिन्हें देश का ऊर्जा मंत्री बनाया गया है। सऊदी अरब की हम बात करें, Saudi Arabia is located in the continent of Asia और इसकी जो कैपिटल है यह है रियाद और यहाँ पे जो करेंसी चलती है ये होती है Saudi riyal. Top 5 international appointments को हम रिवाइज करें, न्यू प्रेसिडेंट ऑफ कोलंबिया तो ये बने हैं Gustavo Petro. New prime minister of Somalia तो ये बने हैं Hamza Abdi Barre. New prime minister of Australia तो ये बने हैं Anthony Albanese. New woman prime minister of France तो ये बनी है Elisabeth Borne. New president of South Korea तो ये बने हैं Yoon Suk Yeol. Second number question है, Who has inaugurated the 13th Federation of Indian Commerce and Industry Global Skill Summit 2022 held in New Delhi? नई दिल्ली में आयोजित 13वें भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन 2022 का जो उद्घाटन है ये किसने किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये किया है धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर है। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 27 सितंबर 2022 को नई दिल्ली में 13वें फीकी वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है और इसका जो विषय था ये शिक्षा से रोजगार तक इसे संभव बनाना था। और इस सम्मेलन में अर्थव्यवस्था पर कोविड 19 के दुष्प्रभाव, सरकार द्वारा किए जा रहे विभिन्न सुधार और भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए आगे की तैयारियों को विभिन्न पक्ष द्वारा विचार मंथन किया गया है। एफ आई सी सी आई की बात करें, Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry की, it is the largest and oldest business organisation in India और इसकी स्थापना 1927 को हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली के अंदर है। इसके जो प्रेसिडेंट है यह है संजीव मेहता, डायरेक्टर जनरल है अरुण चावला, फाउंडर इसके है घनश्याम दास बिरला और Purushottam Das Thakur Das. Third number question है, which state has become the first to release encyclopedia of tribes? जनजातियों का विश्वकोश जारी करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गया है ओडिशा। इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से हम इसके बारे में बात करें तो ओडिशा के जो मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक, इन्होंने संग्रहालय परिसर में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अनुसंधान और प्रशिक्षण संस्थान और ओडिशा राज्य जनजातीय संग्रहालय के द्वारा प्रकाशित ओडिशा में जनजातियों के विश्वकोश के पांच संपादित संस्करणों का इन्होंने विमोचन किया है और सभी जनजातियों का विश्वकोश प्रकाशित करने वाला अब तक ओडिशा एकमात्र राज्य है। और इन सभी पांच संपादित संस्करणों में अड़तीस सौ पेज और 418 रिसर्च पेपर इसके अंदर शामिल है, जिनमें सभी बासठ अनुसूचित जनजाति समुदायों और तेरह विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह को शामिल किया गया है। ओडिशा की हम बात करें तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1936 को हुई थी और इसकी जो कैपिटल है ये भुवनेश्वर के अंदर है और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है ये है नवीन पटनायक और यहाँ के जो गवर्नर है ये है Ganeshi Lal. Chief justice of Odisha तो ये है एस मुरलीधर। 21 यहाँ पे लोकसभा सीट्स है, 10 यहाँ पे राज्यसभा सीट्स है और 140 जो 7 है ये असेंबली सीट्स यहाँ पे है। फोर नंबर क्वेश्चन है, when is World Rabies Day 2022 celebrated? विश्व रेबीज दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये 28 सितंबर को मनाया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। 28 सितंबर विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है और रेबीज वायरस है जो कुत्तों के काटने से होता है।
और ये जो ये दिवस विश्व स्तर पर फ्रांसीसी जीव विज्ञानी, सूक्ष्म जीव विज्ञानी और रसायनज्ञ लुई पोस्चर की पुण्यतिथि के मौके पर मनाया जाता है, जिन्होंने पहली रेबी, जो रेबी रेबीज की वैक्सीन है, इसको डेवलप किया था। रेबीज क्या होता है? एक घातक वायरस होता है जो संक्रमित जानवरों की लार से लोगों में फैलता है। रेबीज वायरस आमतौर पर काटने के माध्यम से फैलता है और इस बार की जो थीम रखी गई है, ये rabies one health zero death जो है, इस बार की थीम रखी गई है। फाइव नंबर क्वेश्चन है who has become the new CEO of Data Security Council of India? भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए सीईओ कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा विनायक गोडसे बन गए हैं, ए इसका करेक्ट आंसर है। नैसकॉम के द्वारा स्थापित एक प्रमुख उद्योग संगठन data security council of India ने वरिष्ठ उपाध्यक्ष विनायक गोडसे को पदोन्नत किया और उन्हें संगठन का नया सीईओ नामित किया है। विनायक गोडसे राम वेदश्री का स्थान लेने वाले हैं, जिन्होंने लगभग छह वर्षों तक भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद की देखरेख की। वेदश्री ने न्यायमूर्ति बी एन श्री कृष्ण समिति में भी काम किया है, जिस पर देश के व्यक्तिगत डेटा संरक्षण विधेयक के लिए एक मॉडल विकसित करने का आरोप लगाया गया था। डीएससीआई की बात करें तो data security council of India इसकी फुल फॉर्म होती है और इसकी जो स्थापना है ये 2008 के अंदर अगस्त के अंदर हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नोएडा उत्तर प्रदेश के अंदर है। इसके फाउंडर है नैसकॉम और प्रेसिडेंट है राजेंद्र एस पंवार। चलिए CEO of top five companies को हम रिवाइज करें तो current CEO of world's largest search engine Google, तो ये है Sundar Pichai. Current CEO of RailTel company Walmart, तो ये बने हैं Doug McMillon. Current CEO of technology company Intel, तो ये बने हैं Patrick Gelsinger. Current CEO of e commerce company Amazon, तो ये है Andy Jassy. Current CEO of messaging app WhatsApp, तो ये है Will Cathcart. Six number question है, from where has DRDO successfully test fired short range air defence system missile V S H O R A D S का कहां से सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो ये चांदीपुर ओडिशा से किया गया है। बीस का करेक्ट आंसर है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने very short range air defence system missile की दो सफल परीक्षण उड़ानें भरी हैं और मिसाइलों का परीक्षण ओडिशा के तट पर स्थित चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज से जमीन आधारित पोर्टेबल लॉन्चर से किया गया है। डीआरडीओ के अनुसार V S H O R A D S एक main portable air defence system है, जिसे डीआरडीओ के रिसर्च सेंटर इमरत हैदराबाद हैदराबाद के द्वारा अन्य डीआरडीओ प्रयोगशालाओं और भारतीय उद्योग भागीदारों के सहयोग से स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया गया है।
V S H O R A D S में लघु प्रतिक्रिया नियंत्रण प्रणाली और एकीकृत एवियोनिक्स सहित कई नवीन प्रौद्योगिकियां इसके अंदर शामिल है, जो परीक्षणों के दौरान सफलतापूर्वक सिद्ध हो चुकी हैं। मिसाइल कम ऊंचाई वाले हवाई खतरों को कम दूरी पर बेअसर करने के लिए है और एक दोहरे जोड़ ठोस मोटर के द्वारा संचालित है। डीआरडीओ की बात करें, defence research and development organisation की, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली के अंदर है। इसके चेयरमैन है Samir V Kamat, who has developed Sindhu I satellite, तो ये डीआरडीओ के द्वारा डेवलप की गई है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, which country has launched experimental satellites named Shiyan 14 और Shiyan 15 to conduct scientific experiments and verify new technologies. वैज्ञानिक प्रयोग करने और नई तकनीकों को स्थापित करने के लिए किस देश ने शियान 14 और शियान 15 नाम के प्रायोगिक उपग्रहों को लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये चाइना ने लॉन्च किया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। चीन ने शियान 14 और शियान 15 नामक दो उपग्रहों को कुआईजोउ वन ए रॉकेट की मदद से लॉन्च किया है। इन उपग्रहों में शियान 14 का उपयोग वैज्ञानिक प्रयोग करने और नई तकनीकों को सत्यापित करने के लिए किया जाएगा, जबकि शियान 15 भूमि सर्वेक्षण, शहरी नियोजन और आपदा रोकथाम और शमन के क्षेत्र में डेटा प्रदान करेगा। चीनी भाषा में शियान का जो अर्थ है ये प्रयोग से होता है। एट नंबर क्वेश्चन है, who has launched an app named Jaldoot to track the water level of selected wells in the village. गांव में चयनित कुओं के जल स्तर का पता लगाने के लिए जलदूत नामक ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये गिरिराज सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने नई दिल्ली में जलदूत ऐप को लॉन्च किया है। इसका उपयोग ग्रामीण इलाकों में चयनित कुओं के जल स्तर पता लगाने के लिए किया जाएगा और ये ऐप मुख्य रूप से ग्रामीण क्षेत्र के भूजल स्तर का सही डेटा एकत्र करेगा। जलदूत ऐप पंचायतों को जल संबंधी मजबूत डेटा के साथ सहायता प्रदान करेगा, जिसका उपयोग आगे कार्यों की बेहतर योजना के लिए किया जा सकता है। देश ने ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में वाटर शेड विकास, वनीकरण, जल निकाय विकास और नवीनीकरण, वर्षा जल संचयन आदि के माध्यम से जल प्रबंधन में सुधार के लिए कई कदम उठाए हैं। जलदूत ऐप ग्राम रोजगार सहायक को वर्ष में दो बार, मतलब मानसून पूर्व और मानसून के बाद में चयनित कुओं के जल स्तर का पता लगाया जा सकेगा। टॉप फाइव ऐप्स की हम बात करें Who has launched an app named Scale for leather industry? तो ये धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा लॉन्च किया गया ऐप है। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ये है। Who has launched a mobile app named JK eCop to help common citizens? तो ये जो है ये जम्मू कश्मीर के द्वारा लॉन्च किया गया है, जम्मू एंड कश्मीर पुलिस के द्वारा। Which state government has launched an app named Lucky Bill to prevent GST evasion? तो ये जो है केरला के द्वारा लॉन्च किया गया है। Which organisation has launched a mobile app named e Amrit? तो ये नीति आयोग ने लॉन्च किया है। UIDAI has launched a new mobile app by which name of identify Aadhaar holders? तो ये जो है ये आधार फेज आरडी के द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, who has become the new Director General of Employees State Insurance Corporation? कर्मचारी राज्य बीमा निगम के नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं राजेंद्र कुमार बन गए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। केंद्र सरकार में शीर्ष स्तर पर हुए प्रशासनिक फेरबदल के तहत वरिष्ठ नौकरशाह राजेंद्र कुमार को कर्मचारी राज्य बीमा निगम का महानिदेशक बनाया गया है। तमिलनाडु कैडर के 1992 बैच के ये आईएएस ऑफिसर है और इस समय इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव के पद पर ये तैनात है और इन्हें ईएसआईसी का नया महानिदेशक बनाया गया है। ईएसआईसी की बात करें एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की, तो इसकी स्थापना 24 फरवरी उन्नीस सौ बावन को हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली के अंदर है। अंडर द मिनिस्ट्री, तो ये है ministry of labour and employment. Ten number question है, who has launched a language dictionary mobile app called Sign Learn for Indian Sign Language? भारतीय सांकेतिक भाषा के लिए साइन लर्न नामक भाषा डिक्शनरी मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये प्रतिमा भौमिक के द्वारा लॉन्च किया गया ऐप है। डी इसका करेक्ट आंसर है। ऐप का शुभारंभ किया सामाजिक न्याय और आधिकारिक राज्य मंत्री प्रतिमा भौमिक के द्वारा। और ये जो ऐप है ये भारतीय सांकेतिक भाषा अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र के भारतीय सांकेतिक भाषा शब्दकोश पर आधारित है, जिसके अंदर दस हजार शब्द है और इसके अंदर डिक्शनरी के सभी शब्दों को हिंदी या अंग्रेजी का उपयोग करके खोजा जा सकता है, जो एंड्रॉयड और iOS संस्करणों के अंदर उपलब्ध है। चलिए 30 सितंबर के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनेगी? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इस, जॉर्जिया मेलोनी बनेगी। ए इसका करेक्ट आंसर है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2022 से किस अभिनेत्री को सम्मानित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आशा पारेख को। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, टेनिस टूर्नामेंट लेवर कप 2022 का जो टाइटल है ये किसने जीता है? तो टीम वर्ल्ड के द्वारा ही जीता गया है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, किस देश के शोधकर्ताओं ने चंद्रमा पर चेंज साइट नामक लूनर क्रिस्टल और परमाणु ऊर्जा स्रोत की खोज की है? तो ये चाइना ने की है। बीस का करेक्ट आंसर होगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की एकीकृत क्रायोजेनिक इंजन निर्माण सुविधा का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बेंगलुरु के अंदर किया गया है। बीस का करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, बाल यौन शोषण के खिलाफ मेघ चक्र नामक अभियान को किसने चलाया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये central bureau of investigation CBI के द्वारा चलाया गया है न्यू दिल्ली के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, क्रिकेट टूर्नामेंट दिलीप ट्रॉफी 2022 का जो टाइटल है ये किसने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये वेस्ट जोन ने जीता है। ए इसका करेक्ट आंसर है। एट नंबर क्वेश्चन है, कचरे से खिलौने बनाने के लिए स्वच्छ टॉय कैथॉन नामक प्रतियोगिता नामक प्रतियोगिता को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ministry of housing and urban affairs के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के अभियोजक जनरल की बीसवीं बैठक कहां पर आयोजित हुई है? तो ये अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर हुई है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, तकनीकी सफलताओं और नवाचारों को प्रदर्शित करने के लिए एक सप्ताह एक प्रयोगशाला नामक थीम आधारित अभियान को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये शुरू किया गया है जितेंद्र सिंह के द्वारा, यूनियन मिनिस्टर ये है। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। भारत के पहले तरल प्राकृतिक गैस से चलने वाले ग्रीन ट्रक को किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये ब्लू एनर्जी मोटर्स के द्वारा लॉन्च किया गया है। डी इसका करेक्ट आंसर है। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। आम लोगों की शिकायतों को दूर करने के लिए सीएम द हैसी आईएसीएम को सूचित करे नामक पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ जाकर आप ज्यादा से ज्यादा उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपको सेशंस पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.